लगातार खब्रों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार बहुत स्वागत आपका न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ कविता पांडे जबलपूर जिले में कुरोना का कहर लगातार बढ़ता जौरा है थोड़े दिन की रहात के बाद अब संक्रमितों के संख्या बढ़ती जौरी है जिले में करोना संक्रण के 13 नए मामले सामने आए हैं जिसके बाद जिले में कुल संक्रमितों की संख्या 56 हो चुकी है सनिवार दिन भर तक महज 2 दिनों के भीतर पाए गये 25 पॉजिटिव करोना केस पाए गये आज पॉजिटिव केस सभी हनुमान ताल छेतर के हैं सनिवार को आए नए मामले ICMR लैप से 130 सैंपलों की परिक्षण रिपोर्ट आने के बाद मिले इससे पहले सुक्रवार को ICMR से मिली रिपोर्ट के मताबिक 77 लोगों के टेश्ट के गये थे जिसमें की टीन लोगों की यहां पॉजिटिव रिपोर्ट आई थी वहीं 17 लोगों को अंडर प्रोसेस रखा गया था बाकी के परिश्वन नेगेटिव आय थे IPS रोहित काश्वानी के अलावा दरहाई सराफा निवासी 73 साल के उत्तम जंद जैन और 22 साल के संदिप तिवारी भी कोरोना पॉजिटिव निकले थे बता दे कि जबलपूर में अप्रश्वासन अलट हो गया है कई इलाकों को सेल भी कर दिया गया है कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते वे पुराने शोहर के अधिकानस इलाकों को सेल कर दिया है जिला प्रश्वासन ने लगातार मिल रहे पॉजिटिव केसों को देखते वे 27 अप्राल तक टोटर लॉकडाउन घोशित किया है वहीं कलेक्टर भरत यादों ने कहा कि सभी लोग सोशल डिस्टेंस को अपनी आदत में शुमार करे बिरो रिपोर्ट न्यूस 29 इंडिया तो आप देखते रहें न्यूस 29 इंडिया एक देश सारे प्रदेश झाल झाल